Hey guys welcome back to amplifier connection. तो गाइज कैसे हो? और आज की वीडियो में एक बार फिर है अपने पास 400 watt Stereo Amplifier जो कि NJW सीरीज़ के अंदर बना हुआ है, यानी कि NJW 0281 और 0302 वाले जो Transistors होते हैं वो Transistors इस Amplifier के अंदर लगे हुए हैं। लेकिन यहाँ पे मैं Amplifier की गाथा गाने वाला नहीं हूँ कि इसके अंदर ये लगा है, इसके अंदर वो लगा है, नहीं। इसके अंदर किसी भी Amplifier को आप असेंबल कर रहे हो या बना रहे हो Amplifier को, तो उसके अंदर जो जो चीज़ें ध्यान रखने की होती हैं वो सारी की सारी बातें हम इस वीडियो में करने वाले हैं। क्योंकि जब भी कोई भी बंदा Amplifier असेंबल करता है, कुछ न कुछ गलतियां वो छोड़ देता है Amplifier बनाते टाइम, और कहीं ना कहीं या तो फिर Amplifier में कुछ न कुछ दिक्कत आती है, या फिर कहीं ना कहीं जो साउंड की क्वालिटी है वो उनको नहीं मिल पाती कि किस तरीके की जो साउंड क्वालिटी वो चाह रहे थे और किस तरीके की उनको मिल रही है। तो काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं गाइज। तो इस वीडियो में सारी की सारी जो चीज़ें हैं वो एक एक करके क्लियर मैं करने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखो, सबसे पहली जो चीज़ होती है गाइज वो होती है अपना कोई भी सबवूफर या स्पीकर जो भी आपको यूज करना है वो आपको सेलेक्ट करना होता है कि मेरे को दो स्पीकर चलाने हैं या चार स्पीकर चलाने हैं, उनके साथ में एक सबवूफर चलाना है या फिर जो ट्वीटर चलाना है। तो उनका एक टोटल जो पेयर होते हैं वो देख लो। और जितना हो सके, जैसे मान लो कि आपको चार स्पीकर चलाने हैं किसी Amplifier पे, तो वो जो चार स्पीकर हैं वो आपको लगभग लगभग सेम पावर के रखने चाहिए, सेम उनकी फ्रीक्वेंसियाँ होनी चाहिए। अगर लेफ़्ट राइट आप उनको चलाते हो तो काफ़ी मज़ा आएगा ऐसे साउंड सुनने में। और जैसे मान लो सबवूफर है, तो सबवूफर कई बार क्या होता है कि जैसे मान लो आपको एक सबवूफर यूज करना है, या फिर कई बार ये होता है कि दो सबवूफर यूज करने हैं, तो उसके अंदर भी आपको ऐसा ही करना चाहिए कि अब मान लो आप दो सबवूफर यूज कर रहे हैं तो दोनों जो सबवूफर होते हैं वो सेम वोट के सेम जो इम्पेडेंस होता है, यानी कि जो ओम होती है, रेजिस्टेंस होता है, वो उनका सेम होना चाहिए, सेम वॉइस कोयल होनी चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें अगर आप छोटी-छोटी बातों को ध्यान में रख के किसी Amplifier को असेंबल करवाते हो या एक कंप्लीट म्यूजिक सिस्टम जो है उसको असेंबल करते हो, तो जो आपकी साउंड क्वालिटी है वो काफ़ी इम्प्रूव हो जाएगी। यहीं पे कुछ बंदे मतलब कहीं ना कहीं कमी छोड़ते हैं। जैसे मान लो Amplifier आपने हैवी बनवा लिया, लेकिन जो आपके सबवूफर हैं या स्पीकर्स हैं छोटे-छोटे हैं, Amplifier की जो पावर है, जो फ्रीक्वेंसी है, उनको हैंडल नहीं कर पाएंगे वो, ठीक है। तो ऐसे में फिर क्या होगा, Amplifier तो सही है, उसके बाद फिर वो जो स्पीकर्स वगैरह हैं वहाँ पे कमी रहती है। दूसरी चीज़ कई बार ये होता है कि जो सबवूफर हैं, जो स्पीकर्स हैं, वो आपके पास तगड़े होते हैं, ठीक है, लेकिन उनके लिए जो Amplifier है वो आपके पास कम पावर का होता है, या फिर जिस हिसाब का Amplifier उनको चाहिए उस हिसाब का Amplifier आपके पास नहीं होता। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। अगर इन बातों का अगर आप ध्यान रखोगे तो जो आपका म्यूजिक सिस्टम है एक काफ़ी तगड़ा आप खुद भी असेंबल कर सकते हो या किसी से करवा रहे हो तो भी इन बातों का आपको ध्यान रखना है।
तो अभी बात करते हैं कि जैसे मान लो आप खुद असेंबल कर रहे हो तो उसमें किन किन बातों का ध्यान रखना है, ठीक है। तो मान लिया जैसे मेरे पास ये 400 वोट का अभी एम्पलीफायर रखा हुआ है स्टीरियो का, तो इस पर मान लो जैसे मेरे को स्पीकर चलाने हैं, ठीक है, तो इस पर अगर मैं डेढ़ सौ डेढ़ सौ वोट के दो सौ दो सौ वोट के स्पीकर भी चलाता हूँ तो भी कोई दिक्कत नहीं है, एम्पलीफायर सही चलेगा, तगड़ा चलेगा हिसाब किताब इसका, ठीक है। लेकिन वहीं पे जब बात करते हैं सबवूफर्स वगैरह की, यानी कि बड़े स्पीकर्स की अगर हम बात करते हैं जो ज़्यादा पावर जिनको ज़रूरत होती है, तो मान लो वो स्पीकर इस पर मैं चलाता हूँ तो वहाँ पे कुछ न कुछ दिक्कत आती है साउंड में। जब हम अगर नॉर्मल हम चलाते हैं किसी एम्पलीफायर को तो कोई दिक्कत नहीं, चलता है आराम से, कोई भी एम्पलीफायर आराम से चलेगा अगर आप उसको कम वॉल्यूम पे चलाते हो तो। <clears throat> लेकिन दिक्कत वहाँ पे आती है जब आप उससे प्रॉपर आउटपुट लेना चाह रहे हो, प्रॉपर जो उसकी एक परफॉर्मेंस है वो देखना चाह रहे हो, तो उसके लिए फिर आपको जो स्पीकर हैं उनकी जो आरएमएस पावर है और जो एम्पलीफायर की आरएमएस पावर है वो लगभग सेम होनी चाहिए, सेम उनका जो ओम है वो भी सेम होना चाहिए, ठीक है। जैसे मान लो 200 वोट ये पर चैनल 200 वोट है तो 200 वोट 4 ओम पे ये निकालेगा, ठीक है। तो इसके लिए जो आपका जो स्पीकर है वो 200 वोट 4 ओम का ही होना चाहिए, तो काफ़ी बेस्ट साउंड क्वालिटी आपको इस एम्पलीफायर से मिलेगी, या फिर कोई भी एम्पलीफायर आपका है। और अगर मैं बात करूं कि 200 वोट से अगर कम का भी स्पीकर आपके पास है तो भी काफ़ी अच्छा चलेगा, मतलब इतना कम भी नहीं होना चाहिए कि आवाज़ करने में वो जली जाए, ठीक है। मतलब इतना होना चाहिए कि अगर मान लो 200 वोट का एम्पलीफायर है, अगर आपका स्पीकर 170 180 वोट का भी होगा तो भी काफ़ी अच्छा चलेगा। अगर ज़्यादा की मैं बात करूं, अगर मान लो 200 वोट का एम्पलीफायर है तो आपका स्पीकर अगर 250 या 300 वोट का भी है तो भी अच्छा चलेगा। अगर इससे ज़्यादा अगर आप लेके जाते हो तो उसके अंदर दोनों में ही दिक्कत हो सकती है, या तो फिर जो आपका स्पीकर है डिस्टोर्शन की वजह से वो भी जल सकता है, या फिर जो आपका एम्पलीफायर है अगर आप उसको फुल वॉल्यूम पे चलाते हो ज़्यादा बड़े स्पीकर्स पे तो आपके एम्पलीफायर में भी दिक्कत आ सकती है। तो इन बातों का आप लोगों को ध्यान रखना है। तो अभी बात करते हैं असेंबलिंग की, कि असेंबलिंग करते टाइम आप किन किन बातों की गलती करते हो। तो असेंबलिंग में क्या होता है गाइज, आप किसी से मान लो कोई भी बॉडी परचेज कर ली है, आपने कोई भी बोर्ड परचेज कर लिया है, यानी कि जो एम्पलीफायर के प्रॉपर जो पार्ट्स होते हैं वो सारे के सारे आपने किसी से परचेज कर लिए। अभी बात आती है असेंबलिंग की। तो असेंबलिंग में क्या होता है कि जो बोर्ड वगैरह हैं वो आपने प्रॉपर तरीके से सेट कर लिए, उसके बाद जो ट्रांसफार्मर होता है वो आपने सही वोल्टेज और सही एम्पियर का नहीं लगाया, ठीक है। तो ये सबसे मेन दिक्कत होती है किसी भी एम्पलीफायर में, जब आप एम्पलीफायर को प्रॉपर जो वोल्टेज होती है, प्रॉपर जो एम्पियर होते हैं वो नहीं देते किसी एम्पलीफायर के अंदर, तो आपके एम्पलीफायर से वो परफॉर्मेंस नहीं मिलेगी जो आप चाहते हो।
अगर मान लो किसी एम्पलीफायर से आप अच्छी आउटपुट चाह रहे हो कि मान लो जैसे 400 वोल्ट है अभी ये, ठीक है, तो इसमें अगर मान लो मैं कम वोल्ट का, कम एम्पियर का ट्रांसफार्मर लगाता हूँ तो ये 200 वोल्ट 400 वोल्ट थोड़ी ना मेरे को निकाल के देगा। तो उसके लिए इसको भी तो पावर चाहिए ना। तो जो पावर सोर्स होता है वो होता है अपना ट्रांसफार्मर। तो ट्रांसफार्मर ही सही नहीं होगा तो आगे ये बेचारा कहाँ से पावर देगा, ठीक है, ये चीज़ आती है। और यहाँ पे अगर मैं ट्रांसफार्मर की ही बात कर रहा हूँ तो ट्रांसफार्मर कई बंदे मेरे से ये भी पूछते हैं कि जो Toroidal Transformer होता है सर, क्या वही लगाना ज़रूरी होता है, या फिर हम जैसे ई आई कोर वाला ट्रांसफार्मर होता है उसका भी यूज कर सकते हैं, दोनों की परफॉर्मेंस अच्छी होगी या नहीं होगी। तो देखो भाई, सीधी सी बात है, ट्रांसफार्मर आपका प्रॉपर पावर का होना चाहिए, चाहे आप Toroidal लगा लो चाहे आप ई आई कोर वाला लगा लो, कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। लेकिन फ़र्क तब पड़ता है जब ट्रांसफार्मर प्रॉपर एम्पियर और प्रॉपर वोल्ट का नहीं होता, ठीक है। जो Toroidal Transformer होते हैं ये हम मैन्युफैक्चरिंग करवाते हैं खुद, ठीक है, अपने हिसाब से कि भाई इतने नंबर की गेज लगनी है, ये वाली कोर लगनी है, जो कॉपर का ट्रांसफार्मर होना चाहिए, ठीक है। तो जो सारी की सारी चीज़ें हैं वो हम अपने हिसाब से करवाते हैं। लेकिन जो ई आई कोर वाले ट्रांसफार्मर होते हैं वो मार्केट के अंदर पहले से ही मतलब उपलब्ध हैं, अगर आप लोगों को वो चाहिए तो उनका हम यूज़ नहीं करते क्योंकि उन पे हमें ट्रस्ट नहीं है। लेकिन अगर मान लो ई आई कोर वाला आपकी जान पहचान का है कोई जो मतलब बनाता है, मैन्युफैक्चर करता है ट्रांसफार्मर, ठीक है, तो ई आई कोर वाला भी आप यूज कर सकते हो। कोई ज़रूरी ही नहीं है कि भाई आपको जो Toroidal Transformer है वही यूज करना है, ठीक है। जो बड़े कंपनियां हैं उनके अंदर भी लगे आते हैं ई आई कोर वाले ट्रांसफार्मर, ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन उनकी जो परफॉर्मेंस होती है, उनकी जो क्वालिटी होती है ट्रांसफार्मर्स की, वो काफ़ी अच्छी होती है। तो आप Toroidal Transformer भी यूज कर सकते हो, ई आई कोर वाला भी यूज कर सकते हो। बस थोड़ा सा ध्यान रहे कि जो वोल्ट है, जो एम्पियर है, वो आपके प्रॉपर हों, ठीक है। यानी कि जो वोल्ट है और जो एम्पियर है वो ड्रॉप नहीं होने चाहिए, फुल वॉल्यूम पे भी ड्रॉप नहीं होने चाहिए। तो ये होती है एक ट्रांसफार्मर की क्वालिटी। उसके बाद बात आती है वायरिंग की। तो वायरिंग में हम क्या करते हैं, वायरिंग की सबसे बड़ी गलती क्या होती है कि जो वायर है वो अच्छी गेज की ना लेना। तो यहाँ पे जैसे 200 वोल्ट पर चैनल है तो 200 वोल्ट 400 वोल्ट हो गया ये, तो 200 वोल्ट पर चैनल है तो एक चैनल पे कितनी एम एम की वायर हम लगा रहे हैं, ठीक है। अगर हम बिल्कुल पतली पतली वायर का यूज करेंगे तो वो लोड ही नहीं ले पाएंगी, उनसे जो आउटपुट है वो प्रॉपर आ ही नहीं पाएगी। तो सबसे मेन दिक्कत होती है वायरिंग की। तो वायर अगर आप एम्पलीफायर में थोड़ी सी मोटी गेज की यूज करोगे तो काफ़ी अच्छी साउंड आपको मिलेगी। उसके बाद बात जो बात आती है वो आती है अपना जो प्रीएम्प होता है। प्रीएम्प को, प्रीएम्प हमें अच्छा यूज करना चाहिए। और प्रीएम्प के अंदर जो वायरिंग होती है, देखो मैं दिखाता हूँ अभी आप लोगों को। जैसे ये मान लो प्रीएम्प है तो इसके अंदर जो वायरिंग है वो बहुत कम होनी चाहिए, ना के बराबर होनी चाहिए।
ठीक है। तो आपकी जो एम्पलीफायर है काफ़ी अच्छा चलेगा, काफ़ी तगड़ी परफॉर्मेंस आप लोगों को मिलेगी। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना। मिलेंगे नेक्स्ट।